नमस्कार and welcome to my YouTube channel English for all. This is Manish Rai. आज प्रस्तुत है वर्ग बारह के बच्चों के लिए very very important objective type questions की तीसरी वीडियो। बच्चों, प्रथम दो वीडियोस की तरह आज की वीडियो भी चौदह पंद्रह मिनट की होगी। आज की वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहें और इन महत्वपूर्ण पच्चीस प्रश्नों के उत्तर देखें। यह वीडियो जरूर आपके लिए परीक्षा में उपयोगी साबित होगी। तो आइए पच्चीस प्रश्नों की इस वीडियो की शुरुआत होती है क्वेश्चन नंबर एक से। बच्चों, क्वेश्चन नंबर एक पूछता है कि religion is ever present in Indian life is a line from. आपको बताना है कि भारतीय लोगों के जीवन में धर्म जो है ना वो हमेशा मौजूद रहता है, है ना। तो यह जो चैप यह जो पंक्ति है ना, निम्न में से किस चैप्टर से ली गई है? The earth से ली गई है, the artist से ली गई है, India through a traveller's eyes से ली गई है या नॉन ऑफ this, किसी में से नहीं ली गई है। बच्चों, आपका सही जवाब होगा यह जो पंक्ति है ना कि religion is ever present in Indian life या India through a traveller's eyes नामक चैप्टर से ली गई है। और इसके लिए बच्चों आप अपनी पाठ्य पुस्तक में पर्ल एस बक की रचना India through a traveller's eyes पंचानवे नंबर पेज पर देख सकते हैं। बच्चों, क्वेश्चन नंबर दो पूछता है the host was called to kill a dangerous, यानी जो होस्ट था ना, जो मेजबान था, उसको बुलाया गया। किस चीज़ को मारने के लिए बुलाया गया? स्नेक को, पिग को, डॉग को या नॉन को? बताइए बच्चों क्या होगा? स्नेक को। क्या मारने के लिए बुलाया गया था? स्नेक को। अतः the host was called to kill a dangerous snake, यानी मेज़बान को एक जहरीले सांप को मारने के लिए बुलाया गया था। और बच्चों इसके लिए भी आप पर्ल एस बक की रचना India through a traveller's eye देख सकते हैं। बच्चों क्वेश्चन नंबर तीन पूछता है the name of Lomov dog, यानी लोमो साहब के कुत्ते का क्या नाम था? लोमोव साहब के कुत्ते का क्या नाम था? बच्चों टॉमी, लीप, गेस या इनमें से कुछ नहीं। आपका सही जवाब होगा सी, गेस। जी, लोमोव साहब के कुत्ते का नाम क्या था? गेस। और इसके लिए बच्चों आप एंटन चेकोव की रचना ए मैरिज प्रपोजल पढ़िए, ठीक है। इसके लिए आप ए मैरिज प्रपोजल जो एंटन चेकोव की रचना है ना वो पढ़िए। और बच्चों वह चैप्टर भी हमारे चैनल पे अवेलेबल है, उसका हिंदी एक्सप्लेनेशन वहां पे आप आकर के सुन सकते हैं। नंबर फोर क्वेश्चन है कि Benji got married at the age of, यानी बेंजी की शादी कितने वर्ष की आयु में हुई? जी पच्चीस साल में, पैंतीस साल में, चालीस साल में, पैंतालीस साल में। याद रखिएगा बच्चों कि बेंजी की शादी चालीस वर्ष की आयु में हुई थी। अतः क्वेश्चन नंबर चार का सही जवाब होगा सी, चालीस। और बच्चों इसके लिए आप इसके लिए आप एच ई बेट्स की रचना the earth देख सकते हैं। नंबर फाइव कहता है <coughs> बच्चों नंबर फाइव कहता है कि the editorial policy of a popular daily is controlled by खाली स्थान चीफ फैक्टर्स। यानी किसी भी दैनिक समाचार पत्र की जो संपादकीय नीति होती है ना, वह नियंत्रित होती है। तो उसको नियंत्रित करने के कितने मुख्य कारक होते हैं? एक, दो, तीन, चार। तो बच्चों आपका सही जवाब होगा दो। क्या होगा? The editorial policy of a popular daily is controlled by two chief factors. और बच्चों इसके लिए आप डोरोथी एल सेयर्स की रचना how free is the press देखें, उसका भी हिंदी एक्सप्लेनेशन हमारे चैनल पे अवेलेबल है, वहां आकर के एक बार जरूर देखें। अतः पाँच का बी हुआ। नंबर बच्चों छः कहता है कि who became one of the first women to graduate from Oxford University. आपको बताना है कि निम्न में से कौन ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से ग्रेजुएट होने वाली प्रथम महिलाओं में से एक थी? डोरोथी एल सेयर्स या जर्मन ग्रीर या कमला दास या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों आपका सही जवाब होगा option A, Dorothy L Sayers जो थी ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से ग्रेजुएट बनने वाली कुछ महिला, मतलब महिलाओं में से, मतलब प्रथम महिलाओं में से एक थी। अतः छः का ए होगा डोरोथी एल सेयर्स। और बच्चों इसके लिए भी आप अपनी पाठ्य पुस्तक में डोरोथी एल सेयर्स की रचना how free is the press देख सकते हैं। नंबर सेवन कहता है कि the naming ceremony is held when the baby is seven days old, six days old, eight days old या टेन डेज ओल्ड। यानी नामकरण समारोह जो होता है ना, वह परिवार में आयोजित किया जाता है जब बच्चे की उम्र सात दिन की होती है, छः दिन की होती है, आठ दिन की या दस दिन की। बच्चों इसका सही जवाब होगा सेवन डे। जी, नाम, वो नामकरण समारोह जो होता है ना, वह बच्चा जब सात दिन का होता है तब होता है। अतः क्वेश्चन नंबर सात का ऑप्शन ए जो सात दिन है वही सही होगा। और इसके लिए बच्चों आप जर्मन ग्रीर की रचना ए चाइल्ड is born देख सकते हैं। नंबर आठ कहता है कि CB is now engrossed in his. आपको पता है ना सीबी की कहानी बच्चों, द आर्टिस्ट जो सीगा नोया की रचना है, पता है ना। तो सीबी जो है ना अब फिर से तल्लीन है किस काम में, डांसिंग में कि सिंगिंग में कि पिक्चर्स में या नॉन। बच्चों पिक्चर्स में। पहले गोल्ड में वो पैशनेटली इंटरेस्टेड था ना, तो उसके पिताजी ने सारे गोल्ड्स को क्या कर दिया बच्चों, वो चकनाचूर कर दिया। उसके बाद ये चित्र बनाने लगा है। तो एट का सी सही हो जाएगा पिक्चर्स। और इसके लिए सीगा नोया की रचना द आर्टिस्ट देख सकते हैं। बच्चों नंबर नौ कहता है Benji was very much interested in. आपको बताना है कि बेंजी की सबसे ज़्यादा रुचि निम्न में किस में थी, मनी में, डॉग्स में, हेंस में या किसी में नहीं। बच्चों आपको पता है ना मुर्गियों में। बेंजी की रुचि जो थी वह मुर्गियों में थी, वह केवल मुर्गियों को ही समझता था और किसी भी चीज़ को नहीं समझता था। अतः नौ का बी सही होगा। और इसके लिए बच्चों आप एच ई बेट्स की रचना द अर्थ, सॉरी, इसके लिए आप जी, एच ई बेट्स की रचना द अर्थ देख सकते हैं। नंबर दस कहता है बच्चों कि वी आर डेजल्ड, यानी हम चकित हो गए हैं, हमारी आंखें चौधियाँ गई हैं बाय द मटेरियल प्रोग्रेस, जो भौतिक तरक्की की है ना वेस्टर्न साइंस ने, यानी यहाँ पे यह कहा गया कि we are dazzled by the material progress that western science has made has been said by, यानी यह पंक्ति किसके द्वारा कही गई है कि भौतिकी पश्चिमी विज्ञान ने जो भौतिक तरक्की की है उससे हमारी आंखें जो है ना वो चौधिया गई हैं। यह कथन किनका है? पंडित नेहरू का है, टैगोर का है, महात्मा गांधी का है या जॉन डन का है? याद रखिएगा बच्चों, यह कथन जो है महात्मा गांधी का है और इसके लिए आप इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर देख सकते हैं। बच्चों नंबर ग्यारह कहता है कि the quality of education is inescapably involved in the quality of the nation होगा। इसका अर्थ यह होता है कि शिक्षा की जो गुणवत्ता होती है ना वह अपरिहार्य रूप से, वह अपरिहार्य रूप से राष्ट्र की गुणवत्ता में शामिल होती है। अतः इलेवन का ए सही होगा, नेशन सही होगा। और इसके लिए डॉक्टर जाकिर हुसैन की रचना भारत इज माई होम देख सकते हैं आप। आइए नंबर बारह चलते हैं बच्चों। नंबर बारह कहता है कि Nanu Kaka was coming to to see some minister, यानी नानू काका मंत्री से मिलने के लिए आ रहे थे, मुंबई आ रहे थे, पटना आ रहे थे, चंडीगढ़ आ रहे थे या दिल्ली आ रहे थे। क्या जवाब होगा बच्चों? नानू काका कहाँ आ रहे थे? दिल्ली आ रहे थे। अतः बारह का डी होगा। और इसके लिए मनोहर मालगांवकर की रचना ए पिंच ऑफ स्नफ देख सकते हैं आप। नंबर तेरह कहता है the bank of justice can not be bankrupt is a line from. आपको बताना है कि न्याय का जो बैंक है ना वो कभी बैंकरप्ट अर्थात दिवालिया नहीं हो सकता। यह कथन किस चैप्टर से लिया गया है? एन एपिटाफ से लिया गया, द सोल्जर से लिया गया, सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ से लिया गया या आई हैव अ ड्रीम से लिया गया? तो बच्चों यहाँ पे सही जवाब होगा the bank of justice can't be bankrupt is a line from I have a dream, या मार्टिन लूथर किंग जूनियर की रचना आई हैव अ ड्रीम से लिया गया है। अतः तेरह का बच्चों डी सही होगा। चौदह चलते हैं। T S Eliot compares Macavity to, यानी टी एस इलियट जो है ना वो मैकाविटी की तुलना किससे करते हैं? हिटलर से, सद्दाम हुसैन से, नेपोलियन से या किसी से नहीं? तो बच्चों आपका सही जवाब होगा नेपोलियन से। किससे? नेपोलियन से। और इसके लिए टी एस इलियट की रचना वो मैकाविटी द मिस्ट्री कैट आप देख सकते हो। बच्चों पंद्रह कहता है कि John Donne accepted ordination at the age of, यानी जॉन डन जो है sweetest love I do not go के कवि, उन्होंने उनका ऑर्डिनेशन कब हुआ, ऑर्डिनेशन के समय उनकी आयु क्या थी, यानी जब उन्होंने दीक्षा ली, जब वो चर्च में फादर बने उस समय उनकी आयु क्या थी? तो बयालीस, चवालीस, पैंतालीस या कुछ नहीं। तो बच्चों सही जवाब होगा बयालीस। जी बयालीस वर्ष की आयु में जॉन डन ने ऑर्डिनेशन एक्सेप्ट किया था, अतः पंद्रह का ए होगा।
बच्चों सोलह कहता है Peacock Pie has been written by. आपको बताना है पीकॉक पाई किसकी रचना है, वाल्टर डिला मेयर की, जॉन डन की, टी एस इलियट की, नॉन की। बताइए बच्चों, प्लीज बताइए पीकॉक पाई किसकी रचना है। बच्चों मैं बता रहा हूं, पीकॉक पाई जो है ना ये वाल्टर डिला मेयर की रचना है और इसके लिए आप अपनी पाठ्य पुस्तक में एन एपिटाफ नामक कविता देख सकते हैं। अतः सोलह का ए होगा वाल्टर डिला मेयर। बच्चों सत्रह कहता है what did the poet throw at the snake, यानी आपके, आपकी पाठ्य पुस्तक में जो डी एच लॉरेंस की रचना है स्नेक, उस रचना में डी एच लॉरेंस जो होते हैं ना, सांप को मारने के लिए क्या थ्रो करते हैं, क्या फेंकते हैं? घड़ा फेंकते हैं, पत्थर फेंकते हैं, लॉग लकड़ी का डंडा फेंकते हैं, या कुछ नहीं फेंकते हैं। बच्चों याद रखिएगा लकड़ी का डंडा फेंकते हैं। अतः सत्रह का सी होगा लॉग। क्या होगा? लॉग। और अठारह कहता है Rupert Brooke is soldier. Rupert Brooke जो है ना वो सोल्जर हैं, सैनिक हैं, फ्रेंच सोल्जर हैं, जर्मन सोल्जर हैं, या इंग्लिश सोल्जर हैं, या कुछ नहीं है। याद रखिएगा बच्चों वो इंग्लिश सोल्जर हैं जी। रूपर्ट ब्रुक जो हैं वो इंग्लैंड के हैं, इसलिए उनको कहते हैं Rupert Brooke is an English soldier. अठारह का सी सही होगा। उन्नीस नंबर कहता है Macavity is the bafflement of. Macavity जो है ना किसके लिए बेफलमेंट है? आईएसआई के लिए, या रॉ के लिए, या स्कॉटलैंड यार्ड के लिए, या एफबीआई के लिए? बच्चों आपका सही जवाब होगा स्कॉटलैंड यार्ड के लिए। यानी मैकाबिटी जो है ना वह स्कॉटलैंड यार्ड के लिए माथे की क्या है, दर्द है, यानी उनके लिए टेंशन है, ये उसको पकड़ नहीं पाते हैं। तो उन्नीस का सी सही होगा। और बच्चों इसके लिए आप टी एस इलियट की रचना the mystery cat, Macavity the mystery cat देख सकते हैं। नंबर बीस कहता है कि the poet in Fire Hymn describes the scene of, यानी आपके पाठ्य पुस्तक में, आपकी पाठ्य पुस्तक में जो फायर हीम, के की एन दारूवाला की रचना फायर हीम है, उसमें के की एन दारूवाला एक दृश्य का वर्णन करते हैं। वह दृश्य कहाँ का होता है? थिएटर का होता है, मार्केट बाजार का होता है, या बर्निंग घाट यहाँ पे जहाँ पे मुर्दे जलाए जाते हैं उसका होता है, या इनमें से किसी का नहीं होता है। तो याद रखिएगा बच्चों बीस का सी होगा, बर्निंग घाट का होता है। क्या वह दृश्य किसका होता है? बर्निंग घाट का होता है। अतः बी का सी सही होगा। इक्कीस कहता है the poem is a sonnet. आपको बताना है कि निम्न में से कौन सी कविता सोनेट है, अर्थात चौदह पंक्तियों की कविता है। सोल्जर है, फायर हीम है, सॉन्ग ऑफ my self है, या कोई नहीं है। तो बच्चों याद रखिएगा रूपर्ट ब्रुक की रचना the soldier है ना, वह चौदह पंक्तियों की पोएम है, चौदह पंक्तियों की वह कविता है, और चौदह पंक्तियों की कविता को ही सोनेट कहते हैं। अतः इक्कीस का ए सही होगा।
बच्चों बाईस देखते हैं, is known as an international language. आपको बताना है कि निम्न में से किसको अंतर्राष्ट्रीय भाषा का दर्जा प्राप्त है, चाइनीज को, हिंदी को, इंग्लिश को या किसी को नहीं। तो बच्चों यहाँ पे सही जवाब होगा इंग्लिश को। इंटरनेशनल लैंग्वेज कहिए, लिंक लैंग्वेज कहिए, ग्लोबल लैंग्वेज कहिए, लैंग्वेज ऑफ जॉब कहिए, language of trade and commerce, science and technology कहिए, सब अंग्रेजी होता है। तो बाईस का बच्चों बीस सही होगा। तेईस कहता है कि the name Augustan was given to the early century, यानी निम्न में से किस सेंचुरी के प्रारंभिक काल को ऑगस्टन एज कहा जाता है बच्चों? तो आप याद रखिएगा एटीन्थ सेंचुरी। जी बच्चों एटीन्थ सेंचुरी, अतः तेईस का बी सही होगा। चौबीस चलते हैं बच्चों। चौबीस कहता है कि Nanu Kaka wrote a cheque for a rupees. Nanu Kaka ने कितने रुपए का चेक तैयार किया था, याद है ना बच्चों? नानू काका, नानू काका याद है आपको? कितना मजेदार हुआ स्टोरी है ना। कौन बच्चों? ए पिंच ऑफ स्नफ। उसमें बताना है कि नानू काका ने कितने रुपए का चेक वो भरा और दिखाया गाड़ी लेने के लिए। तो बच्चों धोबी को दिया था, तो एक हज़ार का चेक था वो, तो चौबीस का ए सही होगा, वन थाउजेंड। क्या होगा? वन थाउजेंड। ये नानू काका ने एक हज़ार रुपये का चेक तैयार किया था। और इसके लिए बच्चों आप मनोहर मालगांवकर की रचना ए पिंच ऑफ स्नफ देख सकते हैं। और आखिरी क्वेश्चन है स्टोरी ऑफ इंग्लिश से है कि द फर्स्ट डिक्शनरी, यानी पहली डिक्शनरी तैयार करने में कितने वर्ष लगे थे? पाँच वर्ष, छः वर्ष, सात वर्ष या आठ वर्ष? जी बच्चों बताइए कि प्रथम डिक्शनरी तैयार करने में कितने वर्ष लगे थे। मैं बता दूं आपको कि प्रथम डिक्शनरी जो थी ना सत्रह सौ पचहत्तर में डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने तैयार की थी, लेकिन मैं भी बताऊं आपको कि वह तैयार करने में सात वर्ष लगा था। अतः पच्चीस का सी होगा seven. The first dictionary took seven years to complete. तो बच्चों ये very very important objective type questions की तीसरी वीडियो है। इसमें भी पच्चीस प्रश्न हमने बताए। आज की वीडियो को एक बार, दो बार, तीन बार देखें, इन प्रश्नों इन प्रश्नों को कंठस्थ करें। ये प्रश्न अवश्य ही आपकी परीक्षा के लिए परीक्षोपयोगी साबित होंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इन सारे वीडियोस को देखने के बाद आपकी तैयारी अच्छी होगी और आप परीक्षा में भी बेहतर करेंगे। इसी उम्मीद के साथ जय हिंद।